गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज हम बात करेंगे B Com 1st year के ग्रुप फर्स्ट का पेपर नंबर फर्स्ट वित्तीय लेखांकन फाइनेंशियल अकाउंटिंग के बारे में। और उसमें भी हम चैप्टर नंबर डायरेक्ट थर्टीन ले रहे हैं। उसके पीछे रीज़न ये है कि ये ट्वेल्थ के अंदर हमने कर रखा है पार्टनरशिप, उसके आगे का ये अब स्टेप्स हैं सारे, तो इसलिए इजीली आपको समझ में आ जाए इसलिए पार्टनरशिप ले रहे हैं। आपको पता ही है कि पार्टनरशिप या साझेदारी दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य में होने वाले अनुबंध है जो लाभ बांटने के लिए, लाभ कमाने के लिए सहमत होते हैं। इसको पढ़ लेते हैं प्रॉपर लैंग्वेज में। साझेदारी व्यापारिक संगठन संगठन का एक महत्वपूर्ण स्वरूप है। ये लाभ की दृष्टि से व्यापार करने के लिए व्यक्तियों के मध्य पाए जाने वाला संबंध है। भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 की धारा के अनुसार साझेदारी उन व्यक्तियों के बीच का संबंध है जो एक ऐसे व्यापार के लाभ के को परस्पर बांटने के लिए सहमत होते हैं जिनका संचालन उन सब के द्वारा या उन सभी की ओर से किसी एक के द्वारा किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है। अगर पार्ट अगर कोई फर्म के अंदर दस पार्टनर हैं तो ज़रूरी नहीं दस ही काम करें, उनके बदले में कोई भी एक, दो, तीन या जितने जो एक्टिव हैं वो कार्य कर सकते हैं, तब भी वो पार्टनरशिप कहलाएगी और वो फर्म कहलाएगी। अब उसकी बात है उसकी विशेषताएं के बारे में, तो उसकी विशेषताएं जो है वो ये है, साझेदारी दो या दो से अधिक व्यक्तियों का समूह है। तो मिनिमम हमें पतना, पता है कि पार्टनर कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए। उसके बाद है साझेदारों में परस्पर अनुबंध होता है जो लिखित अथवा मौखिक हो सकता है। दिखती बात है, जब हम बिजनेस स्टार्ट करेंगे किसी के साथ मिलकर तो हम पहले बैठ के कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे, अनुबंध करेंगे। अब वो रिटर्नली भी हो सकता है और ऑरली भी हो सकता है, लिखित भी हो सकता है और मौखिक भी हो सकता है। लेकिन इम्पोर्टेंट बात इसमें यह है कि ये जितना रिटर्न बेस्ड होगा उतना अच्छा रहेगा। साझेदारों के लिए व्यापार का होना अत्यंत आवश्यक है। बिजनेस होना चाहिए कोई मिलके, और बिजनेस भी वो होना चाहिए जो लीगली बिजनेस हो, उसमें पार्टनरशिप या फर्म कहलाएगी। अगर उसका व्यापार है ही नहीं, या अगर व्यापार है तो वो अगर लीगली नहीं है तो वो साझेदारी नहीं कहलाएगी। व्यापार का उद्देश्य लाभ अर्जित करना तथा उसे परस्पर विभाजित करना होता है।
मुख्य उद्देश्य क्या होता है? लाभ उद्देश्य। आपको पता होगा कि दो ऑब्जेक्ट्स होते हैं, profit based and service based. तो अपना जो पार्टनरशिप है वो किस, जो फर्म है उसका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना होना चाहिए। व्यापार का संचालन उन सब के द्वारा अथवा उन सब की ओर से किसी एक के द्वारा किया जा सकता है, ये अपन ने अभी समझा है। अब इम्पोर्टेंट बात है पार्टनरशिप डीड की साझेदारी फर्म साझ <coughs> सॉरी <coughs> साझेदारी फर्म साझेदारों के मध्य हुए समझौतों का परिणाम है। अब मैं आपको इसको ऐसे ही बता देता हूँ कि पार्टनरशिप डीड जो बनती है वही पार्टनर संलेख जिसे हम अनुबंध कहते हैं वही डीड है कि जिसके अंदर हम आपस में मिलकर कुछ लिखित या मौखिक समझौता करते हैं। अब वो कुछ भी हो सकता है जो लीगली हो। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम कह सकते हैं कि फर्म का नाम क्या होगा, साझेदार के नाम और पते क्या होंगे, फर्म की टोटल कैपिटल कुल पूंजी कितनी हो गई, पार्टनर कौन-कौन कितनी कैपिटल लाएगा, फर्म कहाँ-कहाँ से ऋण लेगी या नहीं लेगी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा, अगर दिया जाएगा या लिया जाएगा तो कितना परसेंट दिया जाएगा या लिया जाएगा, कोई भी पार्टनर को सैलरी बोनस कमीशन या कोई अन्य जो है वो मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, ये पहले से ही डिसाइड कर लिया जाता है। अब उसके बाद जो है ये सारी चीज़ें हैं, ये यहाँ पे पंद्रह चीज़ बता रखी है। अब इसमें ज़रूरी नहीं कि पंद्रह ही हो, हो सकता है तेरह ही हो, हो सकता है पंद्रह से ज़्यादा बीस भी हो। तो ये तो जो मेन मेन चीज़ें हैं वो बताई गई है, लेकिन जो भी दो व्यक्ति या जो भी पार्टनर्स आपस में मिलकर बात करेंगे वही साझेदारी संलेख होगा जो एक दूसरे पर सहमति प्रदान करेंगे। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है उसमें यह बता रखी है कि साझेदारी संलेख के अभाव में लागू होने वाले नियम, rules applicable in the absence of agreement. अगर एग्रीमेंट हो नहीं रखा है, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट अनुबंध नहीं हो रखा है, तो ऑटोमेटिकली कुछ रूल्स है वो फॉलो हो जाएंगे। जैसे प्रत्येक साझेदार की फर्म की पुस्तकों, पुस्तकों तक पहुंचने का, उनका निरीक्षण करने और उनकी प्रतिलिपि लेने का अधिकार होगा।
दूसरा, व्यापार के संचालन में भाग लेने के लिए किसी प्रकार का पारिश्रमिक अथवा वेतन नहीं दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट बात आ गई। अगर सैलरी और कमीशन, बोनस या कुछ भी ऐसा जो पार्टनर्स लेते हैं तो वो उनको नहीं दी जाएगी। फर्म के लाभ हानि का विभाजन बराबर किया जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर ये डिसाइड नहीं हुआ है कि प्रॉफिट को किस रेशियो में बांटेंगे तो इक्वल रेशियो होगा। यदि किसी साझेदार को पूंजी पर ब्याज प्राप्त करने का अधिकार दिया गया है तो ब्याज केवल फर्म के लाभ में से ही दिया जाएगा। Very good. Interest on capital जो है प्रॉफिट होने पर ही दिया जाएगा, नहीं तो नहीं दिया जाएगा। साझेदारी द्वारा फर्म को दिए गए ऋण छह प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज दिया जाएगा। अगर कोई फर्म पार्टनर से अगर लोन ले रही है तो उस पर छह परसेंट दिया जाएगा। ये कौन से? जब डिसाइडेड नहीं है। अगर पार्टनर ने डिसाइड कर लिया है तो वो तो एग्रीमेंट हो गया, और अगर वो डिसाइड नहीं किया है तो फिर जो भारतीय साझेदारी अधिनियम है, पार्टनरशिप एक्ट 1932 है, तो उसके अंदर ये दे रखा है कि फिर नहीं तो ऑटोमेटिकली ये रूल्स फॉलो आपको करने पड़ेंगे। साझेदारों के आहरण पर ब्याज नहीं लगेगा। ये काफ़ी चीज़ें हैं इसमें जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने बता दी है आपको। आप एक बार ये रीड कर लेना। Thank you.